आपको जिन्दगी में जो कुछ भी चाहिए या आपकी जो भी समस्या है, आप श्रीमत भगवत गीता की ये 25 बाते ठीक से सुन समझ लो, आपकी हर इच्छा पूरी होगी, हर मुश्किल आसान होगी और आपका हर दुख दूर होगा. गीता का ये ग्यान अमरत से भरा है, जो इनसान के मरे हुए मन और जीवन में एक नई जान डाल देता है. मैं गैरेंटी के साथ हैं बात कह सकता हूँ, कि जो कोई भी इन 25 बातों को ध्यान से पूरा वीडियो के अंत तक सुनेगा, उसे अपनी हर समस्या का हल मिल जाएगा, उ श्रीमत भगवत गीता का सबसे पहला उपदेश ये है, कि जिन्दगी में कभी भी खुद को किसी का महताज मत बनाना, क्योंकि जब तक आप किसी के महताज नहीं होते, तब तक आपको कोई दुख नहीं पहुचा सकता, कोई आपका फाइदा नहीं उठा सकता, जिस इनसान तोड़ो, जो लोग अपने नौकरों के, कामवाली बाईयों के महताज हो जाते हैं, तो उनका सब कुछ सहना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है, कि आपका काम उनके बिना चल ही नहीं पाएगा, और आप खुद से खुद का काम कर नहीं पाएंगे, और उसरे हजार आपशन मिल सकते हैं, तो वो चुपचाप अपना काम करेंगे, अब अगर आप कोई ऐसी नौकरी करते हैं, जहां आपके बास के गलत होते हुए भी, आप उसका टॉर्चर सहते रहते हैं, तो आपको पता होता है, कि आप उसके महताज हैं, और वो उसका पूरा फाइदा लेता है, और तो और जिस घर परिवार में आप रहते हैं, अगर वहां भी आप किसी के महताज हैं, तो वो आपको पूरा चूस लेता है, क्योंकि वहां आप 24 घंटे रहते हैं, कहीं और जा ही नहीं सकते, आपके सर पे चड़के नाचेगा वो इनसान, और आपको पूरी तरह से अपने कंट्रोल में रखेगा, लोगों को बहुत मज़ा आता है, अपने से कमजोर इनसान को अपने कंट्रोल में रखने के, आप चाहे हजार उनके लिए अच्छा करो, चाहे हर वो काम करो, जिससे उन्हें खुशी मिले, और ऐसे लोग आपकी गर्दन को द जाने से भी बत्तर होता है, महताजी आपको गुलाम बना कर रख देती है, आपने कभी गौर किया, आपकी जिन्दगी वही लोग खराब करते हैं, जिनके आप महताज हो जाते हैं, आपका सारा दुख वही से आता है, जिसके आप महताज होते हैं, महताजी सिर्फ शरीर या काम की नहीं होती, सबसे बड़ी महताजी मन की होती है कि जिन्दगी में कोई हमें चाहिए हमें संभालने के लिए नहीं तो हम खुश नहीं रह पाएंगे अकेला पन लोगों से जहला नहीं जाता है, फिर कई बार आप ऐसे लोगों से जुड़ जाते हैं जो आपकी इस मन की महताजी का पूरा फाइदा उठाते हैं आप उनसे रिश्टा इसी लिए जोड़ते हैं ताकि आपकी जिन्दगी में थोड़ी खुशी आए, पर वो लोग आपको खून के आंसू रुलाते हैं आपकी पूरी जिन्दगी नर्क बना देते हैं याद रखना एक बात माबाप के अलावा ऐसा दुनिया में आज सक कोई पैदा नहीं हुआ है कि आप जिसके महताज हो और वो आपका फाइदा ना उठाए इसलिए जिन्दगी में कभी भी खुद को किसी का महताज मत बनाना श्रीमत भगवत कीता का दूसरा उब्देश ये है कि जब भी जिन्दगी में खुद को अकेला महसूस करो तब इस सच्चाई को ठीक से समझ रेना कि आप दुनिया में अकेले ही आये थे और अकेले ही जाओगे वास्तविक्ता में यहां कोई आपका अपना नहीं है एक दिन तो जो माबाप हमें जनम देते हैं वो भी हमें अकेला छोड़ के चले जाते हैं तो औरोसे तो उमीद ही क्या करना यदि कोई आपका साथ छोड़ दे तो याद रखना कि वो इश्वर सदा आपके साथ है वो कभी आपका साथ नहीं छोड़ता गीता में श्री कृष्ण ने अरजुन से कहा कि चाहे कोई मनुष्य मुझे माने या ना माने लेकिन मैं इंसान का साथ कभी नहीं छोड़ता क्योंकि ये सब मेरी ही संताने हैं ममई वान्चो जीवलों के जीवभूदस अनातना मनश श्ठानी इंद्रियानी प्रकटि स्थानी कर्शती इंसान को इश्वर का ही अंच कहा गया है इसलिए मनुष्य को इश्वर की संतान कहा जाता है इसलिए आपको अकेले पन से कभी दुखी नहीं होना चाहिए कभी डरना नहीं चाहिए बल्कि किसी गलत इंसान के साथ रहने से डरना चाहिए एक कहावत है कि something is better than nothing कि कुछ नहीं होने से कुछ होना बहतर है लेकिन एक और कहावत है कि nothing is better than nonsense कि nonsense लोगों के साथ रहने से अच्छा है आप अकेले ही रहो इसलिए गीता का ये उपदेश हर इसान के लिए बहुत जरूरी है जो खुद को अकेला समझ कर दुखी हो जाते हैं इसलिए अकेले पंज से डरना दुखी होना छोड़ दो क्योंकि यहां कोई किसी का नहीं होता गीता का तीसरा उपदेश ये है कि जीवन में जब भी कोई मुश्किल आए तो हिम्मत मत हारो बस थोड़ा धीरज रखो जो लोग मुश्किल वक्त में खुद को थोड़ा समभाल कर धीरज रखते हैं वो हर मुश्किल को आसानी से पार कर जाते हैं एक राजा अपने गुरू जी के पास गया और उसने गुरू जी से जाकर बोला कि ऐसे तो राज़ा में हर प्रकार की खुशहली है पर वक्त का कोई भरोसा नहीं है अगर कभी जिन्दगी में कोई मुश्किल वक्त आए कोई बुरा वक्त आए तो उस वक्त के लिए मुझे एक तावीज बांद कर दे दिया और राज़ा से कहा कि इस तावीज में मैंने एक मंतर लिख कर रखा है जब तुमारी जिन्दगी में बहुत बुरा वक्त आए और तुम्हें लगे कि इससे बुरा तो अब कुछ हो ही नहीं सकता उस समय पे ये तावीज खोलके तुम इस मंत्र को पढ़ लेना तुम्हारे अंदर बहुत शक्ती आ जाएगी और एक दिन ऐसा हुआ भी कि उस राजा के राज्य पे किसी दूसरे राजा ने आकरमन कर दिया और इस राजा की ऐसी इस्तती हुई कि उसे अपना राज्य छोड़कर पूरे शहर को छोड़कर अपने कुछ लोगों के साथ भागना पड़ा उस समय पे राजा बहुत दुखी था और विचार करने लगा कि गुरू जी ने मुझे एक तावीज दिया था कि जब जिन्दगी में बहुत बुरा वक्त आए तब इसे कोल कर पढ़ना और इसके अंदर जो मंत्र लिखा हुआ है वो मेरे अंदर शक्ती भर देगा राजा ने विचार किया कि इससे बुरा वक्त और क्या हो सकता है उसने गुरू जी का दिया हुआ मतावीज खुला और उसके अंदर लिखा हुआ था कि ये वक्त भी गुजर ही जाएगा इस वचन को पढ़कर राजा के मन में एक शक्ती आई विश्वास जगा कि ये जो पुरा वक्त है ये भी टिकने वाला नहीं है ये भी निगली जाएगा इसलिए मुझे हिम्मत नहीं हारनी वापस से अपनी सेना खड़ी करनी है और उस राजा ने वापस से अपने सेनिकों को जमा करके अपनी सेना को खड़ा किया और उस राजा पे हमला करके अपना राज्य वापस प्राप्त किया तो जिन्दगी में इस सिती चाहे कितनी भी बूरी क्यों न हो वो हमेशा के लिए नहीं रहने वाली वो भी एक दिन गुजर जाएगी वक्त चाहे कैसा भी हो एक दिन जरूर बदल जाएगा हमारी जिन्दगी में नजहाने कितनी बार दुखाए कितनी बार मुश्किल वक्त आया लेकिन हम हर बार निकल जाते हैं ऐसे ही आपकी जिन्दगी में जब कोई मुश्किल वक्त आये बुरा वक्त आये तो मन में ये विश्वास रखना कि ये वक्त भी एक दिन गुजर ही जाएगा इसलिए अपनी हिम्मत मतारो अगर आपके अंदर धीरज है तो आप बुरे से बुरे वक्त को भी जरूर पाल कर जाओगे श्रीमत भगवत गीता का चौथा उपदेश ये है कि जब कोई आपके साथ दोखा या चल करे तो उसको कोशना या दुखी होना छोड़ दो बलकि उससे शिक्षा लो कि लोग असलियत में वैसे नहीं होते जैसा आप उन्हें समझ लेते हैं यहाँ पर न लोग अपने मूपर मुखोटा लगा के गूमते हैं यहाँ हर इंसान खुद को अच्छा दिखाने की कोशिश करता है अच्छा बनने की कोशिश कोई नहीं करता आप किसी के साथ थोड़ा गलत वहवार करके तो देखो उसका असली रंग सामने आ जाएगा या फिर जब आपकी जिंदगी में कुछ मुश्किल वक्त आएगा तो भी आपको उसका असली रंग देखने को मिल जाएगा इसलिए किसी पे भी जल्दी भरोसा नहीं करना चाहिए किसी से भी इतनी उमीद नहीं लगानी चाहिए कि बाद में हमारा दिल ही तूट जाए क्योंकि दुनिया के ये लोग ना कभी किसी के हुए हैं और ना कभी किसी के हुँगे अपना दिल उस इश्वर को समर्पित कर दो फिर देखना आपका दिल कोई नहीं दुखा पाएगा श्री कृष्ण ने अर्जुन से गीता के बारवे अध्याय भक्ति योग में कहा है कि हे अर्जुन तो अपना मन अपनी बुद्धी अपना दिल मुझ में लगा दे फिर देखना तेरा दिल कोई नहीं दुखा पाएगा कोई तेरा दिल नहीं तोड़ पाएगा याद रखना इस दुखना में आप जिससे भी सबसे ज़दा दिल लगाओए सबसे ज़दा दुख भी आपको वही इनसान देगा क्योंकि इस दुनिया में न दिल की कोई गदर नहीं है भाउनाओं की कोई गदर नहीं है यहां कदर होती है मतलब की, फाइदे की का बात करने का तरीका भी बदल जाता है। इसलिए जब आप किसी से नया नया मिलते हैं तो उस पे यकीन मत करिए। वो सिरफ एक मुखोटा है आपको दिखाने के लिए, आपको फसाने के लिए। अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप उसमें फस्त हैं या अपनी समझ से काम लेते हैं। गीता की पांचवी शिक्षा ये है कि आप अपने गुजरे हुए वक्त को भूल जाओ। क्योंकि अगर आप गुजरे हुए वक्त के दुख में जीते रहोगे, उसके पश्चा ताप में जीते रहोगे, तो आज में आप कभी कुछ नहीं रह पाओगे। समझदार लोग जो समय चला गया है उसका दुख कभी नहीं करते। आपका बीता हुआ कल कैसा भी क्यों नहीं पर उसका प्रभाव आपके आज पर नहीं पढ़ना चाहिए। जो भी आपके साथ हुआ उससे सबक लो, शिक्षा लो कि अब ये जिन्दगी में आगे नहीं होने देंगे हम और जीवन में आप आगे बढ़ जाओ। कई بार ने लोग रोते रहते हैं, कि उस इनसान ने मेरे साथ इतना गलत किया, इसलिए आज जिन्दगी में में इतना दुखी हूँ। लोग कोशते रहते हैं दूसरों को, कि उसकी वज़े से मेरी जिन्दगी में दुखे, उसकी वज़े से मेरी जिन्दगी खराब हो गई है, लेकिन जब तक आप उसे कोशते रहेंगे, आप जिन्दगी में कभी खुश नहीं रह पाएंगे, कभी आगे नहीं बढ़ पाएंग आपको ऐसा एक भी इंसान नहीं मिलेगा जो अपने कल में जीता हो और प्रसंद रहता हो आपको सिरफ वही इंसान खुश रहेगा जो अपने आज में जीता है कल में जीने वाला इंसान किसी ने किसी पीडा से जुड़ा होता है किसी ने किसी दुख, किसी ने किसी पश्टा तांप से जुड़ा होता है कल में जीना आपके जिन्दगी की सारी खुशियां छीन लेगा तो जितना हो सके अपने पास्ट को भूल जाईए और अपने प्रेजेंट में जीना शुरू कीजिए श्रीमत भगवत गीता का छठा उपदेश ये है कि प्रेम उसी से करो जो आपके प्रेम के लायक हो जिसे आपके प्रेम की कदर नहीं उससे जितना दूर रहो उतना अच्छा होता है आजकल लोग कहते हैं कि सबसे ज़्यदा पीड़ा प्रेम देता है लोगों ने प्रेम जिसी पवित्र चीज़ को गंदा कर दिया है जहर भना दिया है सबसे ज़ाधा लोग एक दूसरे को प्रेम और भरोसे के नाम पर ही लूपते हैं अगर आपका किसी से प्रेम नहीं है तो वो आपकी भावनाव को चोट पहुचा ही नहीं सकता संबंध चाहे जो भी हो हच से जादा किसी से प्रेम करोगे और अगर वो उसके लायक नहीं तो सिवाए दुख के और कुछ नहीं मिलेगा वास्तविक्ता में प्रेम पीडा नहीं देता बलकि ऐसे इनसान से प्रेम करना पीडा देता है जिसे आपके प्रेम की कदर नहीं है तो प्रेम सिर्फ उसी इनसान से करो जिसे आपके प्रेम की कदर नहीं है जहां आपको यह एहसास हो जाए कि आपके प्रेम की आपके भावनाओ की किसी को कदर दक नहीं है वहां से आप कृप्या करके खुद को दूर ही रखें गीता का साथवा अबदेश यह है कि हमारे रिष्टेदार ही हमसे सबसे ज़्यादा जलते हैं हमारी सफलता से सबसे ज़्यादा दिक्कत हमारे रिष्टेदारों को ही होती है बाहर वालों को कोई फरक नहीं पड़ता कि आपकी जिन्दगी में क्या हो रहा है पर जो आपके रिष्टेदार होते हैं उनकी नप पूरी नजर रहती है आपकी जिन्दगी पर बाहर से तो वो यही कहेंगे कि आगे बढ़ो, सफल हो जाओ, खुश रहो जिन्दगी में पर जब उन्हें आप अपनी सफलता के बारे में बताएंगे अपनी किसी कामियाभी के खबर उनको सुनाएंगे तो उसे सुनकर उन्हें बिलकुल भी खुशी नहीं होती कई बार सारी दुनिया आपको पसंद करती है, आपके काम की तारीफ करती है लेकिन आपकी कदर आपके घर में ही नहीं होती महा भारत का युद्ध बाहर के लोगों में नहीं हुआ था ये भाईयों के आपस की लड़ाई थी पांडवों के हर सुख से दुरियोधन जलता था जब भी पांडव किसी काम में सफल होते थे उससे बिलकुल भी बरदाश्ट नहीं होता था दुरियोधन हर कोशिश करता था पांडवों को नीचा गिराने का जितना हो सके उन्हें दुखी करने का और वही भाईयों की आपसी जलन महा भारत के युद्ध की वजह से हुई जिसमें नचाने कितने अंगिनत लोग मारे गए बाहर वाले को क्या फरक पड़ता है कि आप कैसे जिन्दगी जीते हैं लेकिन ये जो रिष्टेदार होते हैं ये जो करीबी लोग होते हैं मजाल जो इन्हें आपकी खुशी बरदाश्ट हो जाए सबसे खतरनाक होते हैं लोग क्योंकि ये बाहर से बहुत मीठा चलते हैं आपको अच्छे-च्छे शब कहते हैं लेकिन आपके पीट पीछे ये आपसे जरा भी खुश नहीं होते तो इसी लिए किसी को भी अपना समझने से पहले आप ये जरूर चेक कर लें कि वो सच में आपका अपना है या सरफ अपने पन का दिखावा हो रहा है गीता का आठवा उपदेश ये है कि आज के युग में बहुत जादा अच्छे मत बनो नहीं तो ये दुनिया आपको लूटके कंगाल कर देगी पांडव की कहानी ये शिक्षा देती है कि जादा अच्छा बनना आपको कई बार बहुत दुख दे सकता है जो पांडव हमिशा धर्म पे चलते थे अभी कोई गलत काम नहीं किया लेकिन उनको लेकिन उनका सारा राजपाट चला गया उनकी पतनी को भरी सभा में नगन करने की कोशिश की गई पिक्षा लेकर के उनने अपनी जिन्दगी गुजारनी पड़ी कारण क्या था वो कुछ ज़्यादा ही अच्छे बन रहे थे ये तो तब की बात है और आज की दुनिया तो और बदल चुकी है लोग ने अच्छे इंसान को इज्ज़त कम देते हैं बलकि उसका इस्तमाल ज़्यादा किया जाता है अगर आप भी लोगों के साथ अच्छा चलते हैं तो आप इस चीज़ को खुद अनभाव कर पाएंगे आप जितना लोगों के साथ अच्छा चलते हैं लोग आपके साथ उतना गलत वहभार करते हैं लोग आपका उतना ज़ादा इस्तमाल करते हैं, आप दूसरों की खुशी के लिए कुछ भी करते जाते हैं, और लोग सिर्फ आपका एडवांटेश रेने में लगे रहते हैं, इसलिए आज के जमाने में खुश रहना है न, तो बहुत ज़ादा अच्छे मत बनो, इसका ये प्रेम और इज़त नहीं है, वहां कभी मत जाओ, महा भारत का युद्ध शुरू होने से पहले, श्री कृष्ण हस्तिनापुर गए थे, पांडवों की तरफ से शांती प्रस्तावले करके, तब शकूनी ने दुर्योधन से कहा, ये कृष्ण बड़ा मायावी है, अगर उन्हें अपने घर आने के लिए कहा, वह श्री कृष्ण से कहा, आप मेरे घर पे रहिए, मेरा आथित्य स्वेकार कीजिए, मेरे घर में भोजन कीजिए, तो श्री कृष्ण ने दुर्योधन से कहा, कि दुर्योधन इंसान को किसी के घर तभी भोजन करना चाहिए, तभी मुझे कोई प्रेम है तो तुम्हारे घरतों में कभी नहीं आऊंगा तुम मुझे अपने घर बुला रहे हो सरफ और सरफ अपना मतलब पूरा करने के लिए और मतलबी लोगों के घर कभी नहीं जाना चाहिए इसलिए इससे हमको ये शिक्षा मिलती है कि जिसके दिल में आप आपको कभी नहीं रहना चाहिए आपको सरफ उसी जगह रहना चाहिए जहां आपकी कदर हो आपको इज्जत मिले और जहां आपको प्रेम मिले गीता का दस्वा अपदेश ये है कि कभी भी अपने धन अपने पद और बल का अभिमान नहीं करना चाहिए तुर्यो धन को बह अपने पद और शक्ति का अभिमान था लेकिन वो अभिमान ही एक दिन उसके सर्वनाश का कारण बना जो लोग अपने पैसे के एहंकार में या शक्ति के एहंकार में दूसरों को नीचा दिखाते हैं दूसरों को चोट पहुचाते हैं एक दिन उनकी वही गलती उनका सर्वना जो दूसरों के साथ चल करता है उसका अंत बहुत बुरा होता है। तो अंत में उसकी खुद की मृत्यू भी एक चल से ही हुई थी। इसलिए कोई अगर खुद को बहुत जाना चालाग समझता है कि दूसरे को दोखा दे दिया, दूसरे को बेवकूफ बना दिया, एक दिन कोई आएगा उसकी जिन्दगी में भी जो उसको भी दोखा देगा। क्योंकि कर्मा सब के चहरे याद रखता है, जो जैसा कर्म करता है उसको वैसा फल्ज जरूर मिलता है। गीता का बारवा अपदेश ये है कि जो इनसान आपको बार बार चोट बहुचाए, उसे कभी माफ नहीं करना चाहिए। युदिश्ठिर ने दुरियोधन को बार बार माफ किया और उसका परिणाम ये हुआ कि उन्हें अपनी सिंदगी में बहुत बड़े दुखों का सामना करना पड़ा। कोई इनसान अगर एक बार गलती करे तो माफ करना फिर भी ठीक है। लेकिन कोई अगर बाल बार गलती करे उसे माफ करना आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुचाएगा। क्योंकि वो गल्ती नहीं हो रही है उससे वो उसकी आदत है वो ऐसा ही है वो हमेशा आपके साथ ऐसा करेगा तो बहुत जादा दयालू मत बनो किसी को माफ करने में और बेवकूफ बनने में बहुत बड़ा अंतर होता है किसी को अगर एक बार आप माफ भी कर रहे हो तो उस आप जरूर साथान रहना कहते हैं आजमाई हुए को फिर आजमाना मिट्टी मूँ में डालने के बराबर होता है जिससे दोखा खाया है जिससे आपको तकलीफ मिनी है उस पे भरोसा गल्ती से भी मत करना तो माफ उतना ही करो जितने में आप बेवकूफ ना लगो गीता का बारवा उपदेश ये है कि अपनी खुशी और अपना दुख हर किसी के अगे जाहर नहीं करना चाहिए क्योंकि लोग आपकी खुशी पे नजर लगा देते हैं और आपके दुख में आपकी हसी उड़ाने लगते हैं आपकी खुशी से कोई खुश नहीं होता लोगों को ज दिखाया ना करो, लोग तो बैठे ही हैं, दुखी इनसान को और दुखी करने, और जो खुश है उसको तकलीफ पहचाने के लिए, रहीमन निजमन की व्यता, निजमन राखो लेह, अपने मन की हालत अपने तक ही रखो, सरफ उसे बताओ, जिससे उसे समझने की समझो, धीता क चौदवा उपदेश ये है, आप चाहे कितने भी अच्छी हों, लेकिन अगर बुरे लोगों के साथ रहोगे, तो आपका भी वही हाल होगा, जो बुरे लोगों का होता है, भीश्म पितामा एक ब्रह्मचारी थे, धर्मात्मा थे, लेकिन वो अधर्म के पक्ष में खड़ उनको मृत्यों की समय भयानक पीड़ा का सामना करना पड़ा, इसलिए घलत संग में कभी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि कई बार आपको उनके संग में रहने की वज़ह से, उनके ही कर्मों की सजा मिलने लगती है, पिर आपको समझने ही आता, कि मैंने तो कुछ किया भी नह मैं तो खाली इनके साथ रहता हूँ, मुझे दुख क्यों मिला, बुरे लोगों का संग आपकी जिन्दगी में कभी खुशी नहीं लाएगा, इसलिए हमेशा अच्छे संग में रहना चाहिए, गीता का पंदरवा उपदेश ये है, कि मूर्ख और दुष्ट लोगों को कभ भी ग्यान नहीं देना चाहिए, इससे उनके एहंकार को चोट लगती है, और वो आपके लिए मन में वैर भाव रखके बैठ जाते हैं, और वक्त आने पर आपको ही नुकसान पहुचाते हैं, गीता का सौलवा उपदेश ये है, कि किसी से भी हद से जादा लगाओ, कभी मत रखना, दुरियोधन के पिता दृतराष्ट का राजगदी से बहुत जादा लगाओ था, राजगदी के आगे उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देता था, और गदी के लिए उनका वो हद से जादा लगाओ और मो पूरे राष्ट को ले डूबा, अंगिनत लोगों की मौ का कारण बन गया, आप भी जब ऐसे ही किसी के पीछे हद से जदा पागल हो जाते हैं, तो वो चीज आपको मिले या ना मिले, लेकिन आपकी जिन्दगी ज़रूर खराब कर देती है, गीता का सत्रवा उपदेश ये है कि क्रोध मनुष्य का सरवनाश कर देता है, क्रोधी में कुछ भी संभाल नहीं सकता, गीता का अठारवा उपदेश ये है कि अपने मन को शांत रखना सीखो, क्योंकि अशांत मन जीवन में सवाय दुख के और आपको कुछ नहीं देने वाला, और एक शांत मन आपको जीवन में प्रेम और आनन्द ही देगा, दुख और सुख सरफ शांत और अशांत मन के परिणाम है, अशांत मन दुख को ही जन्म देता है और शांत मन परम आनन्द को जन्म देता है, गीता का उन्नीसवा उपदेश ये है कि आखों से सच दिखने वाली बात पर भी एकदम से जल्दी भरोसा नहीं करना चाहिए, इसी बहुत कहानिय आपने सुनी होगी, कि कई बार आँखों से दिखने वाली बात भी सच नहीं होती है, इसी लिए भरोसा करने में कभी भी जल्द बाजी मत करना, गीता का बीसवा उपदेश ये है कि लोगों में अपना सहरा ढूनना छोड़ दो, सबसे बड़ी आपके मन की यही कमजोरी हो जो लोग सोचते हैं न, कि ये तो मेरा सहरा है, ये तो मुश्किल वक्त में मुझे काम आएगा, वही लोग मुश्किल वक्त में सबसे जादा दुखी और अकेले पड़ जाते हैं, आप सरफ इश्वर को अपना सहरा बनाओ, देखना जब भी कोई मुश्किल आएगी न, व दुनिया को सहरा मत बनाओ, कि वो खुद अपने लिए सहरा ढून रहे हैं, वो आपका सहरा कैसे बनेंगे, दोस्त, तो अपना सहरा दुनिया को नहीं, इश्वर को बनाना चाहिए, गीता का 21 वाउप देश ये है, कि बहुत जादा मीठे बोलने वालों से, और जादा तार तारीफ ही सरफ तभी की जाती है, जब उन्हें आपसे अपना काम निकालना होता है, याद रखना कि तारीफ आपको जिन्दगी में कभी भी फ्री में नहीं मिलने वाली, अगर कोई आपकी तारीफ कर रहा है, तो कुछ ता कुछ उसके लिए आपको चुकाना ही पड़ेग इसलिए जो बहुत जादा मीठा बोलते हैं या जो आपकी तारीफ करते हैं उनसे जरा सावधान रहना चाहिए, लीता का बावी स्वाव अपदेश ये है, जो आपके मुह पे अपना पन दिखाए, आपकी पीठ पीछे आपको नुकसान पहुचाए, ऐसे लोगों से दूर ही रहना, चानक के ने कहा है, कि ऐसे लोग उस खड़े की तरह होते हैं, जिसके मुह पे तो अमरत लगा है, लेकिन जिसके भीतर जहर भरा हुआ हो, आप जिसे अमरत समझ कर पीछाते हैं, वास्तविक्ता में वो जहर ही होता है, विश्कुम्भम पयो मुखम, तो ऐसे कि जिस रिष्टे में मर्यादाएं तूट जाती है, महा सरफ सर्वनाश ही होता है, कोई अब से बड़ा है या छोटा है, अगर वो रिष्टों में अपनी मर्यादाओं को तोड़ देगा, तो वो रिष्टा कभी नहीं टिक सकता, रिष्टा सरफ तभी चलता है, जब दो ल आज नहीं तो कल, खत्म ही हो जाता है, घीता का चौवीस्वा उपदेश यह है, कि जीवन में कई बार नया शुरू करने के लिए, पुराने को पूरी तरह से मटाना पड़ता है, श्री कृष्ण से कुंती ने पूछा था, कि हे कृष्ण, क्यों तुमने इतना बड़ा महा का सर्वनाश करना बहुत जरूरी होता है, जब कोई बिल्डिंग पूरी तरह से भंगार हो जाती है, बहुत पुरानी हो जाती है, तो उसे पूरी तरह से तोड़कर फिर से नवनिर्मान होता है, ऐसे ही आपके जीवन में भी आपको कुछ नया करना है, तो पुराने को गीता का पचीसवा उपदेश यह है कि इनसान ही आजकल इनसान का दुश्मन हो गया है। इनसान ही तो इनसान को खा रहा है। एक दुसरे का बिजनिस खा रहा है। एक दुसरे की नौकरियां खा रहा है। एक दुसरे की जिन्दगी की खुश्यां खा रहा है इनसान। जो दुखी है उसे और दुखी करो। जो खुश है उसे परिशान करो। यही तो हो गया है आज आजकर कहने को तो सब इनसाने लेकिन इनसानियत कहीं दिखती ही नहीं है। एक सेट के घर से एक बिखारी निकल रहा था। उसने उस सेट से कहा कि मुझे एक गलास पानी पला दीजिए। बहुत प्यास लगी है। बहुत दूर से पैदर चलके आया हूँ। मैंने प्राण निकल रहे हैं। तो वो सेट बोला कि अभी आदमी नहीं है। आदमी आजाए आपको पानी दे दिया जाएगा। थोड़ी देर बाद उस बिखारी ने सेट से कहा आप करप्या करके मुझे एक गलास पानी पला दीजिए मैं चला जाओंगा। मेरे प्राण निकल रहे हैं और आस पास में किसी का घर भी नहीं दिख रहा। तो उस सेट ने कहा मैंने कहा न कि आदमी आने वाला है। वो आ जाए तो आपको पानी मिल जाएगा। फिर वो बिखारी उस सेट से कहने लगा कि तुम खुदी आदमी क्यों नहीं बन जाते। थोड़ी दिर के लिए तुम ही आदमी बन जाओ। आजकल यही हो गया है। तहां कोई आदमी बनने को तयार ही नहीं है। बस लोग एक दूसरे को नोचने में लगे हैं। एक दूसरे का फाइदा उठाने में लगे हैं। इसलिए ही कल युग को मतलबी युग कहा जाता है। लोग सिर्फ और सिर्फ एक दूसरे से अपने मतलब से ही जुड़े हुए हैं। तो कीता की ये 25 बातें अगर आप ठीक से समझ लेंगे और इन्हें हमेशा याद रखेंगे तो विश्वास रखना दुनिया में किसी की ताकत नहीं है जो आपके मन को और आपके दिल को चोट पहचा सके, आपको दुखी कर सके ये 25 बातें अगर आप हमेशा याद रखोगे तो सिंदगी में हमेशा खुश रहो